सर्वेभ्यो नमो नमः, नमस्कार। स्वागत है आपका Saral Sanskrit Sugam Sanskrit में और मैं हूं प्रतिभा दीक्षित। वैदिक साहित्य में चारों वेदों की संहिताओं के विषय में, उनके मंत्र भाग के विषय में हम पूर्व में पढ़ चुके हैं। आज के इस वीडियो में हम वैदिक साहित्य से संबंधित ब्राह्मण, aaranyak और उपनिषद इनका अध्ययन करने वाले हैं। तो जो भी इनसे संबंधित मुख्य मुख्य बातें हैं परीक्षा में पूछी जाती है, उन सभी को हम इस वीडियो में देखेंगे। तो आप वीडियो को पूरा देखिए, अच्छे से देखिए। इस वीडियो को देखने के बाद आप कौन सा ब्राह्मण, कौन सा aaranyak, कौन सा उपनिषद, कौन से वेद से संबंधित है, ये सभी अच्छे प्रकार से जान जाएंगे। तो यहाँ पर हम अंतर करते हुए और इस तरीके से पढ़ेंगे कि इसको पढ़ने के बाद आप कभी नहीं भूलेंगे कि कौन सा ब्राह्मण कौन से वेद से संबंधित है, कौन सा aaranyak कौन से वेद से संबंधित है। तो आइए प्रारंभ करते हैं। ब्राह्मण ग्रंथों की हम बात करें उससे पहले हम देखते हैं कि ब्राह्मण शब्द का क्या तात्पर्य है, ब्राह्मण होते क्या हैं। तो ब्राह्मण शब्द ब्राह्मण से निष्पन्न है। ब्राह्मण शब्द के अनेक अर्थ हैं, मंत्र, यज्ञ, रहस्य तथा परम सत्ता। तो इन विभिन्न अर्थों को देने वाला ब्राह्मण है और ब्राह्मण से ही ये ब्राह्मण शब्द निष्पन्न हुआ है। ब्राह्मण का जो अर्थ प्राप्त होता है वो है ब्राह्मणम नाम कर्मणस तन्मंत्राणाम च व्याख्यान ग्रंथ, कि जो वेदों के मंत्र भाग हैं उनकी व्याख्या करने वाले ग्रंथों को ब्राह्मण कहा जाता है। ये कर्मकांड से संबंधित हैं और जो मंत्र भाग है उनकी व्याख्या इन ब्राह्मण ग्रंथों के अंतर्गत की गई है। तो पिछले वीडियो में हमने वेदों की संहिताओं की, उनकी शाखाओं की बात की थी। तो यहाँ पर जो भी ब्राह्मणों के नाम हैं वो ज़्यादातर वेदों की शाखाओं के नाम पर ही आधारित हैं। जैसे शतपथ ब्राह्मण है, शुक्ल यजुर्वेद की शतपथ शाखा है तो उसकी व्याख्या करने वाला जो भाग है वो शतपथ ब्राह्मण के नाम से जाना जाता है। इसी प्रकार और भी हैं, तो बहुत सारे ब्राह्मण ग्रंथों के नाम उनकी शाखाओं के नाम पर ही है, कुछ एक अलग भी हैं। तो हम इनके विषय में बात करेंगे कि कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ कौन से वेद से संबंधित है। अब ये प्रश्न भी बहुत बार परीक्षा में पूछा जाता है कि इन ब्राह्मण ग्रंथों का प्रतिपाद्य क्या है। सामान्य तौर पर एक संक्षिप्तीकरण के रूप में हमने कह दिया कि जो वेदों का मंत्र भाग है उसकी व्याख्या करने वाले ग्रंथ ब्राह्मण हैं। अब इनकी प्रतिपाद्य वस्तु क्या है, क्या-क्या विषयों का प्रतिपादन इनके अंतर्गत किया गया है, कौन से विषय इनके अंतर्गत वर्णित हैं, तो ये प्रश्न पूछा जाता है। ब्राह्मणों के प्रतिपाद्य छह हैं। मुख्य रूप से छह प्रकार की विषय वस्तुओं का प्रतिपादन ब्राह्मणों के अंतर्गत प्राप्त होता है। विधि, विनियोग, हेतु, अर्थवाद, निर्वचन और आख्यान। तो आपको ये छह जो इसके प्रतिपाद्य हैं ब्राह्मण ग्रंथ के, ये याद रखने हैं। अब इनमें से विधि क्या है, तो यज्ञ अनुष्ठान कर्म की प्रेरणा देने वाले वाक्य। ब्राह्मण जब मंत्रों की व्याख्या करते हैं तो अलग-अलग प्रकार के वाक्य वहां पर प्रयुक्त किए गए हैं, तो उन वाक्यों के आधार पर अलग-अलग प्रकार के उनके प्रतिपाद्य माने गए हैं। तो ऐसे वाक्य जो यज्ञ अनुष्ठान कर्म की प्रेरणा देने वाले हैं वो विधि वाक्य के अंतर्गत आते हैं, वो विधि प्रतिपाद्य के अंतर्गत आते हैं। जैसे कि स्वर्ग काम जुहोतः, स्वर्ग की इच्छा करने वाले को यज्ञ करना चाहिए। इस प्रकार के बहुत सारे प्रेरणा देने वाले वाक्य ब्राह्मणों के अंतर्गत संकलित हैं। तो ऐसे जो यज्ञ अनुष्ठान कर्म की प्रेरणा देने वाले वाक्य हैं वो विधि कहलाते हैं। तो पहला प्रतिपाद्य क्या है, पहली विषय वस्तु क्या है ब्राह्मणों की? विधि। दूसरा है विनियोग। विनियोग का तात्पर्य है वैदिक मंत्रों का यज्ञ में उपयोग ही विनियोग कहलाता है। अर्थात अमुक मंत्र या मंत्र समूह का इस स्थान पर पाठ हो, ऐसा जहां जहां पर बताया गया है वो ब्राह्मणों का कैसा भाग है, वो विनियोग भाग है। अर्थात वैदिक मंत्र है, सबसे पहले तो इन्होंने कह दिया कि आपको अगर स्वर्ग की इच्छा है तो आप इस यज्ञ का विधान करें, आप ये वाला यज्ञ करें। अब उसके बाद ऐसे वाक्य जो ये बताते हैं कि यज्ञ में कौन से वैदिक मंत्र का प्रयोग कहाँ पर किया जाए, वो कहलाता है विनियोग भाव। तीसरा इसका प्रतिपाद्य है हेतु, अर्थात कर्मकांड की किसी विधि के लिए कारण बतलाना हेतु कहलाता है। जैसे अगर मान लीजिए यज्ञ में ये विधान किया गया है कि बलि दी जाएगी, तो अब उस कर्मकांड की विधि का कारण क्या है, बलि क्यों दी जाए, ये बतलाना हेतु कहलाता है। चौथा है अर्थवाद। अर्थवाद का तात्पर्य है स्तुति और निंदा के वचन अर्थवाद कहलाते हैं। अर्थात जहां पर भी ये बताया गया है कि स्तुति की गई है या तो या निंदा की गई है किसी चीज की, तो वो जो सारे वचन हैं, वो जो सारे वाक्य हैं, वो अर्थवाद के अंतर्गत आते हैं। पांचवा इसका प्रतिपाद्य है निर्वचन। किसी शब्द का विश्लेषण करके उसे संबद्ध क्रियापद से जोड़ना निर्वचन कहलाता है। अर्थात किसी की व्याख्या करना एक तरीके से निर्वचन होता है। किसी शब्द का तोड़ ताड़ के उसको किसी अन्य क्रिया से संबद्ध करके और उसका अर्थ बताना वो निर्वचन कहलाता है। तो ब्राह्मणों में निर्वचन भी किया गया है। और छठा जो इनका प्रतिपाद्य है वो है आख्यान। इसमें बहुत सारे आख्यान परक्रिया और पुराकल्प से संबंधित आख्यान प्राप्त होते हैं। अब इनमें परक्रिया और पुराकल्प ये क्या है, तो किसी एक व्यक्ति के विषय में मुख्यतः प्रधान श्रोत्रियों और याज्ञिकों द्वारा किए गए विशिष्ट यज्ञों का या राजाओं के दानादि का वर्णन करना परक्रिया कहलाता है।
दूसरे के द्वारा की गई क्रियाओं का वर्णन करना क्या कहलाता है। उनकी जैसे ब्राह्मणों में किसी मंत्र की व्याख्या करते हुए बीच-बीच में आख्यान आ जाते हैं। आख्यानों के विषय में तो जैसे कोई कथा आ जाती है, जहाँ पर मान लीजिए कोई राजा कर रहा है राजसूय यज्ञ, तो वहां पर किसी अन्य राजा के विषय में वर्णन कर देना कि देखिए पर पुरा समय में इस इस प्रकार से एक ऐसे राजा हुए थे जिन्होंने राजसूय यज्ञ किया था, तो उनको ऐसी कीर्ति प्राप्त हुई, या उन्होंने ये गलती कर दी तो उसका ये परिणाम उनको भुगतना पड़ा। तो इस प्रकार से राजाओं के दानादि का वर्णन करना, यज्ञ को द्वारा किए गए विशिष्ट यज्ञों का वर्णन करना या प्रधान श्रोत्रियों के विशिष्ट यज्ञों का वर्णन करना, ये प्रक्रिया के अंतर्गत आता है, जहाँ पर कथा के माध्यम से पूर्व की बातें बताई जाएं, पूर्व क्रियाकलाप वर्णित किए जाएं, वो प्रक्रिया कहलाता है। और पुराकल्प क्या है? प्राचीन युगों के यज्ञों व दूसरी कथाओं का विवरण करना पुराकल्प कहलाता है। तो एक तरीके से तरीके से आख्यान का तात्पर्य आप समझते होंगे, कथा कहना, किसी विषय में बताना। तो ये छह प्रतिपाद्य ब्राह्मणों के हैं जो अलग-अलग टाइप्स के वाक्य हैं। देखिए, एक ग्रंथ है पूरा ब्राह्मण, उसमें मंत्रों की व्याख्या की गई है। अब मंत्रों की व्याख्या करते हुए कहीं पर तो ये बताया गया है कि ये यज्ञ आपको करना चाहिए, फिर कहीं-कहीं पर ये बताया गया है कि इस प्रकार के यज्ञ में इस मंत्र का प्रयोग या इस मंत्र समूह का प्रयोग यहाँ यहाँ पर करना चाहिए। फिर ये बताया गया है कि इस यज्ञ में ये ये कर्मकांड किए जाते हैं, बलि दी जाती है, इस प्रकार से आहुति दी जाती है। फिर उनका कारण भी बताया गया है कि क्यों इस प्रकार से करना चाहिए। इसके अतिरिक्त स्तुति और निंदा के वचन कहे गए हैं, देवताओं की स्तुति इत्यादि की गई है, पूर्व में जो अच्छे कर्म किए गए हैं उनकी स्तुति की गई है और पूर्व में बुरे कर्मों की निंदा भी इसमें की गई है। किसी पद का अर्थ बताना, विश्लेषण करके उसको तोड़ करके उसको स्पष्ट करना, ये भी ब्राह्मणों में वर्णित है। और इसके अतिरिक्त बहुत सारे आख्यान भी ब्राह्मणों में प्राप्त होते हैं। तो इनके विषय वस्तु के आधार पर, वर्ण्य के आधार पर छह प्रकार के प्रतिपाद्य ब्राह्मणों में वर्णित हैं। तो आपको ये याद रखने हैं और इनके अर्थ भी याद रखने हैं कि ये क्या है। अब हम बात करते हैं ब्राह्मण ग्रंथों की कि कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ कौन से वेद से संबंधित है। तो सबसे पहले बात करें ऋग्वेद की। ऋग्वेद से संबंधित दो ब्राह्मण ग्रंथ प्राप्त होते हैं, ऐतरेय ब्राह्मण और दूसरा है कौशितकी या सांख्यायन ब्राह्मण। इनमें से जो ऐतरेय ब्राह्मण है वो सायण भाष्य उस पर लिखा गया है, इसमें ऋण त्रय का वर्णन किया गया है। इस ऐतरेय ब्राह्मण में कुल 40 अध्याय हैं, 8 पंचिकाएं हैं और महिदास के द्वारा ये रचित है ऐसा माना जाता है। इसमें जो मुख्य बात है इसके विषय में, ये बहुत बार पूछी जाती है कि शुनः शेप आख्यान कौन से ब्राह्मण ग्रंथ से संबंधित है, जिसकी एक प्रसिद्ध सूक्ति भी है चरैवेति चरैवेति। बहुत सारे संस्थाएं, बहुत सारे व्यक्ति अपना लोगो इसको बनाते हैं, चलते रहो चलते रहो चरैवेति। तो ऐतरेय ब्राह्मण, क्या क्या आपको याद रखना है ऐतरेय ब्राह्मण के संबंध में? एक तो इसमें ऋणत्रय का वर्णन है, इस पर सायण भाष्य लिखा गया है, इसमें शुनः सेप आख्यान प्राप्त होता है। चरैवेति चरैवेति जो प्रसिद्ध सूक्ति है वो इसी से संबंधित है। इसके अतिरिक्त ये ऐतरेय ब्राह्मण 40 अध्याय और 8 पंचिकाओं में विभक्त है और ये किससे संबंधित है? ऋग्वेद से संबंधित। दूसरा ऋग्वेद से संबंधित ब्राह्मण है कौशितकी या जिसको शांखायन ब्राह्मण भी कहा जाता है। ये ऋग्वेद की वाष्कल शाखा से संबंधित है। ऋग्वेद की कौन-कौन सी शाखाएं हैं इसको हम पूर्व में पढ़ चुके हैं, वर्तमान में कौन सी उपलब्ध हैं, इसके अतिरिक्त कौन सी शाखाएं हैं, तो ये कमेंट करके आपको मुझे बताना है, जिससे मुझे पता चले कि आपको कितना याद रह रहा है कितना नहीं। तो उन्हीं शाखाओं में से जो वाष्कल शाखा है उससे संबंधित ये कौशितकी या शांखायन ब्राह्मण है। इसमें तीन अध्याय हैं और ये तीन अध्यायों के अंतर्गत 226 खंड हैं। तो आपको याद रखना है ऋग्वेद से संबंधित दो ब्राह्मण हैं। यजुर्वेद की बात करें तो यजुर्वेद में शुक्ल यजुर्वेद और कृष्ण यजुर्वेद अलग अलग इनकी बात करते हैं। तो सबसे पहला ब्राह्मण है यजुर्वेद से संबंधित शतपथ ब्राह्मण, जो कि शुक्ल यजुर्वेद की शतपथ शाखा से संबंधित है। शतपथ जैसा कि इसके नाम से ही स्पष्ट है, इसमें कितने अध्याय हैं? सौ अध्याय हैं। ब्राह्मणों के अंतर्गत ये श्रेष्ठ ब्राह्मण माना जाता है। तो शतपथ के विषय में आपको ध्यान रखना है, ये शुक्ल यजुर्वेद से संबंधित है, इसमें सौ अध्याय हैं और ये श्रेष्ठ ब्राह्मण माना जाता है। इसके अंतर्गत दर्श पूर्णमास यज्ञ का, अग्निहोत्र यज्ञ का, पंच महायज्ञों का इत्यादि यज्ञों का वर्णन किया गया है। ये गद्य शैली में लिखा गया है, गद्यात्मक है। इसके अतिरिक्त इससे संबंधित जो प्रसिद्ध आख्यान है वो है उर्वशी आख्यान, जल प्रलय का आख्यान कि एक बार जल प्रलय हो गया, इस प्रकार से सारे लोग डूब गए, तो जल प्रलय का आख्यान भी इसके अंतर्गत वर्णित है। मन और वाणी के विवाद का आख्यान भी वर्णित है कि मन और वाणी में विवाद हो गया, कौन श्रेष्ठ है। तो आख्यानों के विषय में अगर कभी आवश्यकता लगी या फिर समय हुआ तो हम अलग से चर्चा करेंगे, आख्यानों के विषय में विस्तृत रूप से बात करेंगे कि कौन से आख्यान में क्या वर्णित है। अभी तो आप इनके नाम से ही समझ सकते हैं कि जल प्रलय का आख्यान में जल प्रलय की घटना का वर्णन है। मन और वाणी के विवाद से संबंधित आख्यान भी इसमें प्राप्त होता है। इसके अतिरिक्त सृष्टि विषयक आख्यान भी इसके अंतर्गत वर्णित है कि किस प्रकार से सृष्टि की उत्पत्ति हुई है।
तो ये चार महत्वपूर्ण इससे संबंधित आख्यान हैं, ये भी आपको याद रखना है। और एक और महत्वपूर्ण बात शतपथ ब्राह्मण से संबंधित है कि इस, इस शतपथ ब्राह्मण के जो अंतिम छह अध्याय हैं, अर्थात पिचानवे से लेकर और सौ तक जो इसके अंतिम छह अध्याय हैं वो बृहद आरण्यक उपनिषद के नाम से जाने जाते हैं। इसके अतिरिक्त एक ईशोपनिषद के बात में बारे में भी हमने बात की थी पिछले वीडियो में कि ईशोपनिषद भी अंतिम चालीसवां अध्याय है किसका, ये भी आपको मुझे कमेंट करके बताना है। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि शतपथ ब्राह्मण के जो अंतिम छह अध्याय हैं वो बृहदारण्यक उपनिषद के नाम से जाने जाते हैं। अब बात करते हैं कृष्ण यजुर्वेद से संबंधित ब्राह्मण ग्रंथों की। तो दो ब्राह्मण ग्रंथ इससे संबंधित हैं, तैत्तिरीय ब्राह्मण और मैत्रायणी ब्राह्मण। सबसे पहले बात करते हैं तैत्तिरीय ब्राह्मण की। तो तैत्तिरीय ब्राह्मण कृष्ण यजुर्वेद का एकमात्र स्वतंत्र ब्राह्मण ग्रंथ है, ये आपको ध्यान रखना है। जो तैत्तिरीय ब्राह्मण है वो कृष्ण यजुर्वेद का स्वतंत्र ब्राह्मण ग्रंथ है। ये तीन कांड, 28 प्रपाठक और 340 अनुवाकों में विभक्त है। तो इसका विभाजन कांडों के अंतर्गत किया गया है, आपको ये ध्यान रखना है। इस तैत्तिरीय ब्राह्मण में वैदिक ज्योतिष का वर्णन किया गया है, ज्योतिष से संबंधित वर्णन भी इसमें प्राप्त होता है। इसके अतिरिक्त अग्निहोत्र इत्यादि यज्ञों का वर्णन इसके अंतर्गत किया गया है और इसमें ऋग्वेद की अनेक ऋचाएं संकलित है, ये इसकी विशेषता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। दूसरा ब्राह्मण है मैत्रायणी ब्राह्मण। मैत्रायणी ब्राह्मण वस्तुतः मैत्रायणी संहिता का चौथा अध्याय है, अर्थात ये अलग से कोई ब्राह्मण नहीं है। कृष्ण यजुर्वेद पर जो एकमात्र स्वतंत्र ब्राह्मण ग्रंथ है, अर्थात अलग से जो ब्राह्मण ग्रंथ लिखा गया है वो तैत्तिरीय है। इसकी जो मैत्रायणी संहिता है, किसकी? कृष्ण यजुर्वेद की मैत्रायणी संहिता, उसका चौथा अध्याय मैत्रायणी ब्राह्मण के नाम से जाना जाता है। इससे संबंधित जो प्रमुख आख्यान है वो है पर्वतोपाख्यान और रात्रि संबंधी आख्यान। कि पर्वत, पहले ये जो पर्वत से संबंधित आख्यान है ये हम इंद्र सूक्त में भी मैंने इसकी चर्चा की थी। इंद्र देवता का वर्णन करते हुए उसके स्वरूप को बताया गया है कि जो पर्वतों को स्थिर करने वाला है ऐसे देवता कौन है, इंद्र है। इनके विषय में हम पढ़ चुके हैं। तो मैंने वहां पर भी आपको बात बताई थी कि एक पर्वत आख्यान आता है मैत्रायणी ब्राह्मण में, वो इनसे संबंधित है। ये आख्यान क्या है? ऐसी मान्यता है कि पहले पर्वतों के पंख हुआ करते थे, वो उड़कर अलग-अलग जगह पर चले जाया करते थे, जिससे बहुत ही जनधन की हानि हुआ करती थी। तो लोग इससे बहुत परेशान थे। तो इसके समाधान के लिए लोग इंद्र के पास गए और इंद्र ने फिर इन पर्वतों के पंखों को काटकर उनको स्थिर किया। इसीलिए इंद्र को पर्वतों को स्थिर करने वाले देवता के रूप में जाना जाता है। तो पर्वतों से संबंधित ये आख्यान मैत्रायणी ब्राह्मण के अंतर्गत वर्णित है। दूसरा, रात्रि संबंधित आख्यान भी इसमें वर्णित है कि किस प्रकार से रात्रि की रचना की गई। अपने दुख को भुलाने के लिए ईश्वर के द्वारा रात्रि की रचना की गई। पूर्व में रात्रि नहीं थी, केवल मात्र दिन हुआ करता था, लेकिन किस प्रकार से अपने दुख को भूला जाए तो उसके लिए रात्रि की रचना की गई। ये रात्रि संबंधी आख्यान भी मैत्रायणी ब्राह्मण में प्राप्त होता है। तो मूलतः यजुर्वेद से संबंधित तीन ब्राह्मण हैं, शतपथ ब्राह्मण, तैत्तिरीय ब्राह्मण और मैत्रायणी ब्राह्मण। इनमें से शतपथ ब्राह्मण सौ अध्याय है, श्रेष्ठ ब्राह्मण है। तैत्तिरीय ब्राह्मण एकमात्र स्वतंत्र ब्राह्मण है और मैत्रायणी ब्राह्मण कृष्ण यजुर्वेद की मैत्रायणी संहिता का चौथा अध्याय ही है। सामवेद के ब्राह्मणों की बात करें तो सर्वाधिक ब्राह्मण सामवेद के प्राप्त होते हैं। सायण ने सामवेद के आठ ब्राह्मण माने हैं, जबकि इसके अतिरिक्त एक अन्य ब्राह्मण भी सामवेद का प्राप्त होता है, तलवकार ब्राह्मण या जैमिनीय ब्राह्मण। तो कुल मिलाकर सामवेद के नौ ब्राह्मण ग्रंथ प्राप्त होते हैं, जो कि वेदों के अंतर्गत सर्वाधिक हैं। तो अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि कौन से वेद के सर्वाधिक ब्राह्मण ग्रंथ हैं, तो वो हो जाएगा सामवेद के, जो कि कितने हैं? नौ। सायण ने कितने माने हैं? सायण ने आठ माने हैं और कुल है नौ। अब हम इन नौ ब्राह्मण ग्रंथों की बात करते हैं। इनमें सबसे पहला है तांडे महाब्राह्मण। इस तांडे महाब्राह्मण को पंचविंश ब्राह्मण के नाम से भी जाना जाता है, प्रौढ़ ब्राह्मण के नाम से भी जाना जाता है और महाब्राह्मण के नाम से भी जाना जाता है। पंचविंश ब्राह्मण का तात्पर्य इसके अंतर्गत 25 अध्याय हैं। ये सामवेद ब्राह्मणों में प्रधान है और मुख्यतः सोमयाग का वर्णन इसके अंतर्गत किया गया है। दूसरा ब्राह्मण ग्रंथ है षड्विंश ब्राह्मण। षड्विंश ब्राह्मण का तात्पर्य 26 अध्यायों वाला ये ब्राह्मण है और उसी के नाम पर इसका नाम है षड्विंश ब्राह्मण। ये तांडे ब्राह्मण का परिशिष्ट है। इसको अद्भुत ब्राह्मण भी कहा जाता है क्योंकि इसके अंतर्गत भूकंप की, अकाल पुष्प की इत्यादि उत्पातों की शांति के उपाय वर्णित किए गए हैं। तो प्राकृतिक आश्चर्यपूर्ण घटनाओं का वर्णन किए जाने के कारण, उनकी शांति के उपायों का वर्णन किए जाने के कारण इसको अद्भुत ब्राह्मण भी कहा जाता है। तो इनके नामों से संबंधित बहुत प्रश्न पूछे जाते हैं कि षड्विंश ब्राह्मण का अन्य नाम है, अपर नाम है, या पंचविंश ब्राह्मण का अपर नाम है। तो आपको ध्यान रखने हैं इनके अन्य नामों के विषय में भी। तीसरा ब्राह्मण है साम विधान ब्राह्मण।
ये जो साम विधान ब्राह्मण है ये तीन प्रकरणों में विभक्त है। इसके अंतर्गत लौकिक विषयों का वर्णन किया गया है। तात्कालिक समाज को समझने के लिए पर्याप्त सामग्री इसके अंतर्गत प्राप्त होती है। तो सामवेद से संबंधित ऐसा ब्राह्मण जो लौकिक विषयों का वर्णन जिसके अंतर्गत है, जो कि तात्कालिक समाज को समझने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, वो कौन सा ब्राह्मण है? वो है साम विधान ब्राह्मण। चौथा ब्राह्मण है आर्षेय ब्राह्मण। आर्षेय ब्राह्मण तीन प्रपाठकों और बयासी खंडों में विभक्त है। इसके अंतर्गत सामवेद की अनुक्रमणी प्राप्त होती है, अर्थात सामवेद की ऋषियों की सूची का उल्लेख इसके अंतर्गत किया गया है। तो आपको ध्यान रखना है आर्षेय अर्थात ऋषियों से संबंधित, तो ऋषियों की सूची का उल्लेख आर्षेय ब्राह्मण के अंतर्गत किया गया है। पांचवा ब्राह्मण है दैवत ब्राह्मण या देवता अध्याय ब्राह्मण। ये सामवेद से संबंधित सबसे छोटा ब्राह्मण है जो कि तीन खंडों में विभक्त है। इसमें जैसा कि इसके नाम से ही स्पष्ट है, सामवेद के देवताओं का विवेचन एवं वैदिक छंदों का निर्वचन इसके अंतर्गत किया गया है। तो देवताओं से संबंधित जो सामवेद का ब्राह्मण है वो दैवत या देवताध्याय है और ऋषियों की सूची का उल्लेख जिसके अंतर्गत प्राप्त होता है वो है आर्षेय ब्राह्मण। छठा ब्राह्मण है उपनिषद ब्राह्मण। इस उपनिषद ब्राह्मण में कुल दस प्रपाठक हैं। इन दस प्रपाठकों में जो दो प्रपाठक हैं वो मंत्र ब्राह्मण या छांदोग्य ब्राह्मण के नाम से जाने जाते हैं और जो बाद के आठ प्रपाठक हैं वो छांदोग्य उपनिषद के नाम से जाने जाते हैं। तो उपनिषद ब्राह्मण इसका नाम है। पूर्व के इसके जो दो प्रपाठक हैं वो छांदोग्य ब्राह्मण के नाम से या मंत्र ब्राह्मण के नाम से जाने जाते हैं और अंतिम आठ प्रपाठक छांदोग्य उपनिषद के नाम से जाने जाते हैं। अब हालांकि पूर्व में भी मैं आपको ये स्पष्ट कर चुकी हूँ, लेकिन एक बार और स्पष्ट कर देती हूँ कि ऐसा जरूरी नहीं है कि जो ब्राह्मण है उसमें पूर्णतः कर्मकांड का विवेचन किया गया है। मान लीजिए ये उपनिषद ब्राह्मण ही है, इसमें दस प्रपाठक हैं, पूर्व के जो दो प्रपाठक हैं इसमें कर्मकांड की प्रधानता है, तो इसलिए इसको छांदोग्य ब्राह्मण के नाम से जाना जाएगा। और जो बाद के आठ प्रपाठक हैं उनमें ज्ञान कर्म की ज्ञान कांड की प्रधानता है, इसमें सृष्टि विषयक विवेचन है, ब्रह्म से संबंधित विवेचन है। तो वर्णित विषय के आधार पर इसी को इसी के जो अंतिम आठ प्रपाठक हैं इनको छांदोग्य उपनिषद के नाम से जाना जाता है। तो बहुत बार ये प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि छांदोग्य उपनिषद है किससे संबंधित, तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये उपनिषद ब्राह्मण के अंतिम आठ प्रपाठक छांदोग्य उपनिषद के नाम से जाने जाते हैं। सातवां ब्राह्मण है संहितोपनिषद ब्राह्मण। ये पांच खंडों में विभक्त है। सामगान के विविध रूपों का वर्णन इसके अंतर्गत किया गया है। आठवां है वंश ब्राह्मण।
ये तीन खंडों में विभक्त है। ऋषियों की सूची एवं वंशावली का वर्णन इसके अंतर्गत किया गया है। नवा है जैमिनीय ब्राह्मण। जैमिनीय ब्राह्मण को तलवकार ब्राह्मण भी कहा जाता है। ये पांच अध्यायों में विभक्त है। उनमें से जो प्रथम तीन अध्याय हैं, पहले के जो तीन अध्याय हैं, वो यज्ञ विधियों से संबंधित हैं। उसके बाद बात करें अंतिम अथर्ववेद के ब्राह्मणों के विषय में, तो अथर्ववेद का एकमात्र ब्राह्मण प्राप्त होता है जो कि गोपथ ब्राह्मण के नाम से जाना जाता है। इसके संबंध में टेलीग्राम पर भी मैंने आपसे प्रश्न पूछा था। Saral Sanskrit Sugam Sanskrit नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल भी है। अगर आप हमसे जुड़े हुए नहीं हैं तो आप टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर छोटी छोटी सूचनाएं दी जाती हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स भी अपलोड की जाती हैं। इसके अतिरिक्त प्रतिदिन एक प्रश्न भी वहाँ पर पूछा जाता है। तो अगर आप जुड़े हुए नहीं हैं तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, या फिर आप टेलीग्राम पर जाकर Saral Sanskrit Sugam Sanskrit सर्च करके भी उस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर हम बात करें गोपथ ब्राह्मण के विषय में, तो गोपथ ब्राह्मण दो भागों में विभक्त है, पूर्व गोपथ और उत्तर गोपथ। पूर्व गोपथ के अंतर्गत पांच प्रपाठक हैं, जबकि उत्तर गोपथ के अंतर्गत छह प्रपाठक हैं। इसकी जो मुख्य विशेषता है, इसमें ओम और गायत्री की महिमा का वर्णन किया गया है। तो मूलतः एक ही प्रश्न यहाँ से पूछा जाता है, क्योंकि ये महत्वपूर्ण है, एकमात्र ब्राह्मण है अथर्ववेद का, तो मुख्यतः यही प्रश्न पूछा जाता है कि गोपथ ब्राह्मण किससे संबंधित है या अथर्ववेद से संबंधित कौन सा ब्राह्मण है, तो वो हो जाएगा गोपथ ब्राह्मण, और ये आपको याद रखना है। ब्राह्मणों के अतिरिक्त आरण्यकों की हम बात करते हैं कि आरण्यक क्या है, तो अरण्य अध्ययनात् एतद आरण्यकम इतीर्यते। अरण्य में पढ़े जाने के कारण, वनों में पढ़े जाने के कारण इनको आरण्यक कहा जाता है। aaranyak ग्रंथों का प्रतिपाद्य क्या है, इनमें क्या विवेचन है, किस प्रकार का विषय वर्णित है, तो यज्ञों में निहित आध्यात्मिक विषयों का विवेचन आरण्यकों के अंतर्गत किया गया है। तो इसमें आध्यात्मिक विषयों की प्रधानता है और ये वनों में पढ़े जाते थे, मुख्यतः इसी के आधार पर इनका नाम आरण्यक पड़ गया। इनका लक्ष्य क्या है आरण्यकों का, तो चिंतन इनका लक्ष्य है, कर्मानुष्ठान में प्रवर्तन इनका लक्ष्य नहीं है। कर्मानुष्ठान में प्रवर्तन की जो प्रवृत्ति है वो ब्राह्मण ग्रंथों के अंतर्गत प्राप्त होती है। आरण्यकों में आध्यात्मिक विषयों का विवेचन है और चिंतन करना ही, आध्यात्मिक विषयों का चिंतन मनन ही इनका लक्ष्य है। वानप्रस्थों के लिए आध्यात्म विद्या और प्राण विद्या का वर्णन aaranyak ग्रंथों में किया गया है। वन या एकांत में ये चिंतनीय एवं मननीय है और उपनिषदों के स्रोत माने जाते हैं।
अब हम बात करें aaranyak sahitya की, अर्थात कि कौन से वेद से संबंधित कौन-कौन से aaranyak हैं, कौन से प्राप्त होते हैं, क्या उनकी मुख्य विशेषताएं हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं ऋग्वेद के आरण्यकों के विषय में। तो ब्राह्मण के समान ही ऋग्वेद से संबंधित aaranyak ग्रंथ भी दो ही हैं, ऐतरेय aaranyak और शांख्यायन aaranyak. उनमें से जो ऐतरेय aaranyak है ये सत्रह अध्यायों में विभक्त है, इसके अंतर्गत सत्रह अध्याय हैं। व्याकरण और भाषा शास्त्र का ज्ञान इसके अंतर्गत प्राप्त होता है। दूसरा जो इसका aaranyak है शांख्यायन aaranyak, ये पंद्रह अध्यायों में विभक्त है। इन पंद्रह अध्यायों में जो तीन से छह तक के अध्याय हैं, अर्थात कुल चार अध्याय, ये कौशितकी उपनिषद के नाम से जाने जाते हैं। इस aaranyak के अंतर्गत मुख्यतः उशीनर, मत्स्य, काशी, विदेह और कुरु पांचाल इत्यादि प्रदेशों का निर्देश दिया गया है। तो इस तरीके के प्रश्न भी कई बार पूछ लिए जाते हैं। मूलतः जो नेट, ASSISTANT PROFESSOR इत्यादि की परीक्षाएं होती हैं उसमें पहले भी ये प्रश्न पूछा गया है। अभी मुझे अच्छे से याद नहीं कि कौन सी परीक्षा में पूछा गया है, लेकिन ये प्रश्न पूछा गया है कि उशीनर, मत्स्य, काशी, विदेह, कुरु पांचाल इत्यादि प्रदेशों का निर्देश कौन से aaranyak ग्रंथ के अंतर्गत किया गया है। तो इनका निर्देश किया गया है शांख्यायन aaranyak के अंतर्गत। दूसरी बात करते हैं यजुर्वेद के आरण्यकों से संबंधित कि कौन-कौन से इसके aaranyak हैं। तो यजुर्वेद के तीन aaranyak हैं, बृहद aaranyak, तैत्तिरीय aaranyak और मैत्रायणी aaranyak. इनमें से जो बृहद aaranyak है ये शुक्ल यजुर्वेद से संबंधित है, शतपथ शाखा से संबंधित है, और जो तैत्तिरीय और मैत्रायणी है ये कृष्ण यजुर्वेद से संबंधित है। शतपथ का अंतिम कांड है उसके छह अध्याय बृहद aaranyak के नाम से जाने जाते हैं। तैत्तिरीय aaranyak कृष्ण यजुर्वेद से संबंधित है, ये दस प्रपाठकों में विभक्त है और यज्ञोपवीत संस्कार का प्रथम निर्देश इस तैत्तिरीय aaranyak के अंतर्गत प्राप्त होता है। ये इसकी मुख्य विशेषता है। तो इस, इसके विषय में आपको याद रखना है कि यज्ञोपवीत संस्कार का प्रथम निर्देश तैत्तिरीय aaranyak के अंतर्गत प्राप्त होता है। और दूसरा है कृष्ण यजुर्वेद से संबंधित मैत्रायणी aaranyak, जो कि इसकी मैत्रायणी शाखा से संबंधित है और जो कि सात प्रपाठकों में विभक्त है। सामवेद के आरण्यकों की बात करें तो दो सामवेद के aaranyak प्राप्त होते हैं, तलवकार aaranyak और दूसरा है छांदोग्य aaranyak.
तो तलवकार की पहले बात करते हैं। तलवकार जैमिनीय शाखा से संबंधित है। इसमें तलव अर्थात तलव का तात्पर्य है संगीतज्ञ, तो तलव से अर्थात संगीत से संबंधित होने के कारण इसका नाम पड़ा है तलवकार aaranyak. ये चार अध्याय के अंतर्गत विभक्त है और चार अध्याय भी फिर अनुवाकों के अंतर्गत विभक्त है। दूसरा aaranyak है छांदोग्य aaranyak. ये तांड्य ब्राह्मण से संबद्ध है। वस्तुतः छांदोग्य उपनिषद का जो आरंभिक भाग है वो छांदोग्य aaranyak के नाम से जाना जाता है। तो इसीलिए मैं आपको बार-बार बोल रही हूँ कि आप संहिताओं के नाम याद रख लेंगे या ब्राह्मणों के नाम याद रख लेंगे तो आप आपस में कनेक्ट करके आराम से aaranyak के नाम भी बता सकते हैं, उपनिषद के नाम भी बता सकते हैं, क्योंकि ये सब एक दूसरे से संबंधित हैं। तो जो सामवेद की तांड्य शाखा है, तांड्य ब्राह्मण से ही संबंधित छांदोग्य aaranyak है, उसी से संबंधित छांदोग्य उपनिषद है। तो छांदोग्य उपनिषद का जो आरंभिक भाग है वो ही मुख्यतः छांदोग्य aaranyak के नाम से जाना जाता है। और अंतिम जो अथर्ववेद है उससे संबंधित कोई भी aaranyak ग्रंथ प्राप्त नहीं होता, ये आपको ध्यान रखना है। तो, तो इस प्रकार से ब्राह्मण और आरण्यकों के विषय में हमने इस वीडियो में पढ़ा है। ये वीडियो बड़ा हो जाएगा इसलिए हम उपनिषदों को अगले वीडियो में पढ़ेंगे। उपनिषदों में थोड़ा सा डिटेल में जानना हमारे लिए आवश्यक है कि उससे संबंधित वर्ण्य विषय भी पूछे जाते हैं। इसके अतिरिक्त आपके पाठ्यक्रम में भी कुछ उपनिषदें सम्मिलित हो सकती हैं, तो उनसे संबंधित तो हालांकि हम डिटेल में पूर्व में पढ़ चुके हैं या नहीं पढ़ा है तो आगे पढ़ लेंगे, लेकिन उपनिषदों में थोड़ा सा विस्तृत विवेचन है, कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं उनकी, तो उनको हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। तब तक आप पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कर दीजिए, अपने मित्रों के साथ अधिक से अधिक इसे शेयर कर दीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसकी बगल में जो घंटी का निशान है उसे अवश्य ही दबाइए ताकि आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।